आप देख रहे हैं Network thirty three राजकुमार के साथ। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर। दोस्तों, मैंने सुना था कि शामपुर से निकली हुई एक ट्रेन सीधा पाताल लोक के अंदर चली जाती है और उसके बाद उसके अंदर बैठा हुआ कोई भी इंसान वापस लौट कर नहीं आता। ये बात मैंने अपने कुछ दोस्तों से सुनी थी और उन लोगों का कहना था कि कुछ साल पहले यहाँ पर बहुत ही सारे मुसाफिर अचानक से गायब हो गए थे। आज तक उन्हें इस बात का पता नहीं चल पाया कि आखिर वो ट्रेन कहाँ गई। मैं इन सब बातों पर कुछ खास विश्वास नहीं करता था, क्योंकि भला एक ट्रेन अचानक ही पाताल में कैसे जा सकती है, और तो और इतनी बड़ी ट्रेन होने के बावजूद उसका कोई ठिकाना क्यों नहीं था। मुझे सिर्फ ये एक बनावटी कहानी लगी। लेकिन फिर जब मैंने इस बारे में कुछ और लोगों से बात की तो वहाँ के लोगों ने इस बात को हकीकत बताया, पर फिर भी मुझे उन पर कुछ खास विश्वास नहीं हुआ। मुझे लगा कि अगर यहाँ पर ऐसा कुछ होता तो अब तक इस रेलवे स्टेशन को बंद किया जा सकता था। लेकिन फिर उन्हीं लोगों ने मुझे जवाब देते हुए बताया कि दस सालों तक लगातार ये रेलवे स्टेशन बंद रहा और इसकी जांच पड़ताल होने के बाद फिर से यहाँ पर ट्रेन चलाई गई। लेकिन इस बार यहाँ पर अच्छी बात यह हुई कि अब की बार जब यहाँ पर ट्रेन चली तो ऐसा कोई हादसा नहीं हुआ। खैर, मुझे इन चीज़ों से ज़्यादा कुछ लेना देना तो नहीं था, इसलिए मैंने सोचा कि इन चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान देकर अपना दिमाग ख़राब करने जैसा है। लेकिन वो कहते हैं ना, इत्तेफाक एक ऐसी चीज़ होती है जो इंसान को किसी भी कोने पर ले जाती है। मेरे साथ भी बिल्कुल ऐसा ही हुआ। जब मैं अपने सफ़र को अंजाम देने के लिए निकला हुआ था तो अचानक ही मैं एक रेलवे स्टेशन पर पहुंचा और वहां से मैं दूसरी ट्रेन में बैठने वाला था और मेरे कुछ दोस्त दूसरी राह पर जाने वाले थे। वो इसलिए था कि क्योंकि हम सभी का सेंटर अलग अलग था। कुछ लड़कों का एक साथ था तो कुछ का अलग अलग था। ऐसे मैं अकेला ही था जिसका सेंटर सबसे दूर था और वहां तक जाने के लिए मुझे यहां से एक दूसरी ट्रेन पकड़नी थी। जब मैंने वहां पर लगे हुए बोर्ड को देखा तो मेरी आंखें फटी की फटी रह गई। दरअसल मैंने देखा कि वहां शामपुर नाम लिखा हुआ था और ये देखते मैं उसे बड़ी हैरानी से देखने लगा, क्योंकि मुझे लग रहा था कि होना ये वही रेलवे स्टेशन है जिसके बारे में मेरे दोस्तों ने बात की थी। वैसे मैं अपने घर से ज़्यादा बाहर नहीं निकलता था, ऐसे में मुझे आजू बाजू के स्टेशनों के बारे में इतना कुछ मालूम नहीं था। ऐसे में उस स्टेशन का नाम सुनकर ही मैं थोड़ा सहम उठा। मेरे कुछ दोस्त अभी भी वहीं पर मौजूद थे जिन्होंने मुझे बताया था कि यहाँ पर कुछ ऐसा होता है, इसलिए मैंने उन दोस्तों को भी उस स्टेशन का नाम पढ़ने को बोला। जैसे उन्होंने उस स्टेशन का नाम पढ़ा तो उन्होंने बताया कि उन्हें पहले से ही मालूम था कि ये वही स्टेशन है जहाँ से कुछ ऐसा होता है। लेकिन मैंने उन्हें लताड़ते हुए बोला, लेकिन भाई तुम लोगों का तो कहना था कि यहाँ पर कोई भयानक ट्रेन आती है जो पाताल में घुस जाती है, तो फिर ऐसा ना हो कि पाताल में जाने वाली ट्रेन में तुम लोग ही सफ़र करने लग जाओ। इतना कहकर मैं हंसने लगा। तभी उन्होंने कहा, अरे भाई टेंशन करने की ज़रूरत हमें नहीं है तुम्हें है, क्योंकि रात को तो तुम्हारी ट्रेन यहाँ से गुजरने वाली है।
और अक्सर रात में गुजरने वाली ट्रेन ही पाताल में जाती है। ऐसा भी नहीं होता है कि वो ट्रेन रोज़ आती है, वो हर छः दिन में एक बार आती है। हो सकता है कि तुम्हारी किस्मत ख़राब हो आज और तुम उसमें बैठ जाओ। इतना कहकर वो सभी ज़ोर ज़ोर से हंसने लगे, पर मुझे उनकी बात का बुरा नहीं लगा और मैं फिर से हंसते बोला, अरे भाई इस स्टेशन का इत्तेफाक तो देखो कितना भयानक है। हम लोग तो इसके बारे में कल की ही बात कर रहे थे और आज इस स्टेशन से मुलाकात हो गई। फिर से मेरे दोस्तों ने मेरा मजाक उड़ाते हुए बोला, भाई स्टेशन के साथ साथ तुम पाताल लोक में मत चले जाना, वरना हम लोग अपना एक दोस्त खो देंगे। इतने में उनकी ट्रेन आ गई और वो एक एक करके सभी वहां से निकल गए। अब मैं अकेला ही उस स्टेशन पर बच गया था जिसकी एक अलग ट्रेन आने वाली थी। मैं सीधा टिकट काउंटर पर पहुंचा और टिकट लेकर बैठ गया। अब तक धीरे धीरे समय बीत रहा था और फिर कब शाम हो गई पता ही नहीं चला। मैं अभी भी अपने फ़ोन पर टिकटिकी लगाए अपने रास्ते के बारे में खोज रहा था कि आखिर मुझे अपना रास्ता पार करने के लिए किन किन मुसीबत से पेश आना है और ट्रेन किस किस स्टेशन को पार करके निकलेगी। तभी स्टेशन पर अचानक ही एक अनाउंसमेंट हुई, यात्रीगण कृपया ध्यान दें, रात को नौ पैंतालीस पर आने वाली ट्रेन अपने दो घंटे की देरी से चल रही है, इसलिए सभी यात्रीगणों से निवेदन है कि वो एक सुरक्षित स्थान पर पहुंचे। रात में स्टेशन पर रुकना सही नहीं है। इस अनाउंसमेंट को सुनकर मैं थोड़ा हैरान हो गया, क्योंकि आज पहली बार किसी स्टेशन पर मैंने ये सुना था कि स्टेशन से निकलकर किसी सुरक्षित स्थान पर चले जाएं। यहाँ तक तो सब कुछ ठीक ठाक था। मुझे लगा कि रात को ग्यारह बजे तक भी ज़्यादा लेट नहीं है, मैं इंतज़ार तो कर ही सकता हूँ। लेकिन फिर उसके बाद एक बार फिर से अनाउंसमेंट हुई, पर इस बार के अनाउंसमेंट में बताया गया कि यात्रीगण कृपया ध्यान दें, ट्रेन दो घंटे की बजाय चार घंटे की देरी से चल रही है और उसकी वजह है रास्ते में अचानक पटरियों का टूट जाना, जिनकी रिपेयरिंग में अभी समय लगेगा। अब की बार के अनाउंसमेंट ने मेरे पूरे बदन को नींद का झटका दे दिया, क्योंकि मैं रात को भी कम ही सोया था, जिस वजह से मेरी आंखें नींद की तलाश कर रही थी और ऐसे में मुझे वो खाली पड़ी बेंच ही नजर आ रही थी। इसलिए मैंने अपना बस्ता उठाया और उसे अपने सरहाने लगाकर आंख बंद करके सोने की कोशिश करने लगा। हालांकि स्टेशन पर थोड़ी भीड़ थी, जिस वजह से सोने में थोड़ी दिक्कत हो रही थी, लेकिन नींद ज़्यादा होने की वजह से थोड़ी देर के बाद अचानक ही मेरी आंख लग गई। फिर जब मैंने अपनी आंखें खोली तो मैंने देखा कि अब स्टेशन की लाइट ऑन हो गई थी और पूरी तरह से अंधेरा छाया हुआ था। फिर मैंने अपने आप को उठाया और उस बेंच से इधर उधर देखने लगा। इस बार जो मैंने देखा वो सच में हैरान कर देने वाला नज़ारा था, क्योंकि उस रेलवे स्टेशन पर अब मुझे कोई भी यात्री नजर नहीं आ रहा था। ये देखकर मेरी आंखें फटी की फटी रह गईं, क्योंकि जब मैं सोया था तो यहाँ सैकड़ों की तादाद में लोग मौजूद थे और अब मेरे अलावा पूरा स्टेशन एकदम वीरान पड़ा हुआ था। फिर मेरी नज़र मुझसे बहुत ही दूर एक और बेंच पर गई तो मैंने देखा कि उस बेंच के ऊपर भी एक आदमी सोया हुआ था।
तभी मैंने सोचा कि मैं उस आदमी को जगाकर उसे कुछ पूछने की कोशिश करता हूँ, पर फिर मेरा मकसद बदल गया। दरअसल मैंने सोचा कि किसी को इतनी रात को किसी मुसाफिर को उठाना बिल्कुल भी सही नहीं होगा, इसलिए मैं अपना फ़ोन निकालकर ट्रेन का आने का इंतज़ार करने लगा। जब मैंने फ़ोन निकालकर समय देखा तो अब तक रात के ग्यारह बज चुके थे, यानी कि अभी भी दो घंटे का समय बचा हुआ था। इसलिए एक बार फिर से मुझे नींद लेने का मन करने लगा। लेकिन जिस तरह से इस स्टेशन का माहौल बना हुआ था वो मुझे बड़ा अजीब लग रहा था। एक तो यहाँ पर ट्रेन नहीं आई थी और ऊपर से यहाँ पर जो लोग सफ़र तय करने वाले थे वो भी एक एक करके यहाँ से निकल गए थे। ये सब चीज़ें विपरीत दिशा में जा रही थी। और उसके बाद जब मैंने स्टेशन के काउंटर की तरफ देखा तो मैंने पाया कि काउंटर भी बंद हो चुका था। वहाँ क्लोज नाम का एक पोस्टर लगा हुआ था। फिर मुझे लगा कि शायद खाना पीना करने के लिए वो लोग इधर उधर गए होंगे, इसलिए मैं फिर से अपनी बेंच पर बैठकर ट्रेन का वेट करने लगा। थोड़ी देर के बाद मुझे एक ट्रेन के होने की आवाज़ सुनाई दी और ट्रेन की इस आवाज़ को सुनकर मेरी धड़कनें तेज हो गई। मुझे लगा कि ट्रेन बहुत ही जल्द यहाँ पर पहुँच गई है। जितना समय स्टेशन के लोगों ने बताया था शायद उतना टाइम इस ट्रेन ने नहीं लिया। फिर दो मिनट के बाद ही ट्रेन स्टेशन पर पहुंच गई। स्टेशन पर आते ही ट्रेन की रफ्तार एकदम कम हो गई और मैंने उस ट्रेन को दूर से ही देखा तो एक चीज़ नोटिस की। वो क्या था कि हर ट्रेन के बाहर हर बार मुझे कोई ना कोई शख्स दरवाजे के पास खड़ा हुआ नज़र आ ही जाता था, लेकिन इस ट्रेन के साथ ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। इस ट्रेन के दरवाजे के पास तक मुझे कोई नज़र नहीं आ रहा था। फिर मुझे लगा कि रात होने की वजह से लोग जेब कतरों के डर से शायद दरवाजे के पास खड़े नहीं होंगे। मैंने फिर अपना सामान उठाया और अपना सामान उठाने के बाद मैं उस ट्रेन की तरफ चल पड़ा। जहां तक मुझे मालूम था तो मेरे हिसाब से ये वही ट्रेन थी जो मेरे सफ़र को जल्दी से जल्दी एग्ज़ाम सेंटर पर ख़त्म करने वाली थी। इसलिए मैं जल्दी से बोगी की एक सीट के ऊपर जाकर बैठ गया। पहले तो मैंने उस बोगी के अंदर इतना ज़्यादा गौर नहीं किया था, लेकिन अब जब मैंने उस बोगी के अंदर बैठकर इधर उधर देखा तो मैंने पाया कि मेरे अलावा वहाँ कोई दूसरा यात्री नहीं था। मुझे थोड़ा अजीब तो लगा, लेकिन मुझे लगा कि ऐसा भी तो हो सकता है कि रात होने के बाद सारे के सारे लोग अपने सफ़र को अंजाम दे चुके हों। ऐसे में अक्सर ट्रेन की कई सारी बोगियाँ खाली हो जाती हैं, तो मैंने इस चीज़ को नज़रअंदाज कर दिया। उसके बाद मैं ट्रेन में बैठकर अपना फ़ोन चलाने लगा। फ़ोन चलाते चलाते मुझे पता ही नहीं चला कि कब ट्रेन खुल गई। फिर जब मैंने खिड़की से बाहर देखने की कोशिश की तो मैंने देखा कि अब ट्रेन हल्की रफ्तार से स्टेशन से आगे आ चुकी थी।
तभी मैंने देखा कि वहाँ पर एक आदमी आया जो मेरी तरफ हाथ दिखा रहा था। वो आदमी शायद अपने हाथ के इशारे से मुझे ये कहने की कोशिश कर रहा था कि जल्दी से इधर आओ, लेकिन मैंने उस आदमी के सामने हाथ दिखाते हुए उसे बाय बाय बोल दिया। ट्रेन अब अपनी रफ्तार पकड़ने लगी थी और जैसे जैसे ट्रेन रफ्तार पकड़ रही थी तो वैसे वैसे मुझे भी ठंडी ठंडी हवा का सुकून मिल रहा था। मैं अब ट्रेन के दरवाजे पर जाकर खड़ा हो गया और जैसे मैंने दरवाजे में खड़ा होकर बाहर का नज़ारा देखा तो मुझे अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हुआ, क्योंकि ट्रेन इस वक्त एक ऐसे रास्ते पर चल रही थी जिसके दोनों तरफ मुझे फूल ही फूल दिखाई पड़ रहे थे। ऐसा लग रहा था कि यहाँ आसपास फूलों की खेती होती है। आज से पहले मैंने कभी भी इस तरह के फूल नहीं देखे थे जिनकी खेती इतनी शानदार ढंग से की जा सके। खासकर ऐसे रंग बिरंगे फूल हमारे इलाके में होना नामुमकिन था, फिर यहाँ कहाँ से आए? अभी मैं यही सब सोच रहा था कि अचानक ही मेरे फ़ोन पर एक मैसेज आया। असल में ये मैसेज किसी अननोन पर्सन की तरफ से था। जैसे ही मैंने मैसेज खोल कर देखा तो मैंने पाया कि उस मैसेज में लिखा हुआ था कि तुम जिस ट्रेन के अंदर अभी सवार हो वो ट्रेन तुम्हारे लिए बिल्कुल सही नहीं है। ऐसे में तुम्हें जल्दी से जल्दी किसी स्टेशन पर उतरना होगा और याद रखना किसी भी स्टेशन पर उतरने के बाद तुम्हें सीधा बस पकड़नी है, क्योंकि वो बस जो तुम पकड़ोगे उसके अंदर भी भूत पिशाचों का साया होगा। ये एस एम एस मेरे लिए किसी सदमे से कम नहीं था, क्योंकि ये एक तो अननोन मैसेज था जिसके ऊपर इतनी जल्दी मैं विश्वास नहीं कर सकता था। इसलिए मैंने रिप्लाई देते हुए कहा, लेकिन तुम हो कौन और तुम्हें कैसे मालूम कि मैं किसी गलत ट्रेन में हूँ? तब जाकर मुझे पता चला कि ये वही टिकट मास्टर है जिससे थोड़ी देर पहले मेरी इधर उधर की बातें हुई थी और मुझे उसके नंबर चाहिए थे, इसलिए मैंने उसके फ़ोन पर मिस कॉल भी दिया था। वो बात जानकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। मैंने फिर से उस आदमी को मैसेज किया और बोला, लेकिन आपको कैसे मालूम कि मैं किसी गलत ट्रेन में सवार हूँ? तब जाकर उसने बताया कि अगर तुम्हें मेरी बात पर विश्वास नहीं होता तो तुम दूसरी बोगी के दरवाजे में जाकर देख लो। तुम जैसे ही दूसरी बोगी के दरवाजे में जाओगे तो तुम्हें वहाँ उल्टे लटके हुए आदमी नजर आएंगे। पर आप चिंता मत करो, वो आदमी तुम्हें कोई नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, लेकिन तुम्हें मेरी बातों पर पूरी तरह से विश्वास हो जाएगा। दोस्तों, उस आदमी की बात सुनकर मैंने भी ठीक वैसा ही किया। जब मैं अपनी बोगी से सीधा दूसरी बोगी में दाखिल हुआ तो मैंने देखा कि सच में वहाँ बहुत सारे आदमी उल्टे लटके हुए थे। किसी की गर्दन उसके धड़ से अलग थी तो किसी का चेहरा सड़ा हुआ था। अब ये देखकर ही मैंने उस बोगी के दरवाजे को बंद कर दिया और अपनी फूलती हुई सांसों के साथ वापस से अपनी ही उस सीट पर आकर बैठ गया। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि अब मुझे क्या करना चाहिए। मैंने उस आदमी को वापस से मैसेज करते हुए बोला, लेकिन भाई साहब अब मैं क्या करूं और मुझे कहाँ उतरना है? तब जाकर उस आदमी ने बताया कि तुम्हें चिंता नहीं करनी है, जितना तुम टेंशन करोगे उतनी ही तुम्हारी जान फंसती जाएगी। इसलिए सबसे पहले तुम्हें टेंशन को अपने दिमाग से दूर रखना है और तुम्हें ऐसा करना है जैसे कि तुम कोई नॉर्मल सफ़र कर रहे हो। उस आदमी की बात मैं अच्छी तरह से समझ गया। फिर उसने बताया कि मुझे खड़गपुर रेलवे स्टेशन पर उतरना है और ये वही रेलवे स्टेशन है जहां से एक बस जाती है जो मुझे सीधा मेरी दुनिया तक छोड़ देगी। यानी जहां से मैं इस ट्रेन के अंदर सवार हुआ था। उस स्टेशन कर्मचारी ने मुझे थोड़ी हिम्मत दी। अब मुझे किसी भी प्रकार से उस खड़गपुर नाम के रेलवे स्टेशन पर उतरना था, क्योंकि वही एक रेलवे स्टेशन था जो मुझे वापस से अपनी दुनिया में पहुंचा सकता था। और अगर मैं वहां पर नहीं उतर पाता तो शायद मैं अपनी ज़िंदगी की कुछ आखिरी सांसों को गिन रहा होता। फिर किसी तरह से मैंने भगवान का नाम जपना शुरू कर दिया। अब मैं बस यही सोच रहा था कि जल्दी से जल्दी वो खड़गपुर रेलवे स्टेशन आ जाए और फिर मैं अपना सारा सामान लेकर ट्रेन से उतरकर जल्दी से किसी बस के अंदर बैठ जाऊं। उस ट्रेन में बैठे बैठे मेरी बेचैनी लगातार बढ़ती जा रही थी और मेरी हिम्मत भी जवाब दे रही थी। पर मैंने किसी तरह से हिम्मत जुटाई रखी और फिर जल्दी से जल्दी उस खड़गपुर नाम के रेलवे स्टेशन के आने का इंतज़ार करने लगा। मुझे उस आदमी पर पूरा भरोसा था कि शायद वो किसी भी स्थिति में मेरी मदद कर सके। ऐसे में मैंने अपने फ़ोन को अपने हाथ में लिया हुआ था और जैसे मेरे ऊपर मुसीबत का कोई पहाड़ टूटने वाला होता तो मैं उसे तुरंत ही फ़ोन लगा देता या फिर उसे एस एम एस करके सारी जानकारी दे देता। ट्रेन अपनी रफ्तार को अब अचानक ही धीमी कर चुकी थी। मुझे लगा कि शायद ट्रेन खड़गपुर स्टेशन पर पहुंच गई है, लेकिन मैंने जैसे ही ट्रेन से बाहर की तरफ देखने की कोशिश की तो ये तो एक अजीब सा ही स्टेशन था जिसके ऊपर खड़गपुर की जगह दूसरा ही नाम लिखा हुआ था। पर उस आदमी ने तो मुझे बताया था कि जिस स्टेशन पर ट्रेन रुकेगी वहां खड़गपुर नाम लिखा हुआ होगा। ऐसे में मैंने ट्रेन के अंदर रुकना ही बेहतर समझा, क्योंकि अगर मैं किसी गलत जगह पर उतर जाता तो शायद अपनी दुनिया के बजाय मैं किसी और लंबी दुनिया में चला जाता, जहां से मेरा वापस लौट पाना शायद बहुत ही मुश्किल होता। एक बार के लिए जब मैंने अपने मोबाइल में समय देखने की कोशिश की तो मैंने पाया कि अब मेरे मोबाइल का समय अटक सा गया था और मैं जिसको भी मैसेज करने की कोशिश कर रहा था उसके पास मेरे मैसेज भी नहीं जा रहे थे। ऐसे में अब उस आदमी से मेरा संपर्क टूट गया था, लेकिन इस बारे में तो उस आदमी ने मुझे कुछ भी नहीं बताया था। यानी कि अब मुझे अपना रास्ता खुद ही बनाना था। मैं किसी भी दूसरे इंसान पर डिपेंड नहीं रह सकता था। किसी भी तरह से मुझे इस खौफनाक सफ़र को पूरा करके अपनी मंजिल तक लौटना था। अगर ऐसा करने में मैं नाकाम रहता तो शायद आज मेरी ज़िंदगी यहीं पर समाप्त हो जाती। आखिर में मैंने खुद ही ये फैसला लिया कि अब मैं इस रेलवे स्टेशन पर तो बिल्कुल भी नहीं उतरूंगा। थोड़ी देर के लिए तो ट्रेन इस जगह पर रुकी रही, लेकिन उसके बाद ट्रेन चलने का फिर से समय हुआ। ट्रेन ने एक हॉर्न दिया और उसके बाद फिर से चल पड़ी। इस बार ट्रेन के साथ साथ मेरी उम्मीदें भी चल रही थी। मुझे अब एहसास हो रहा था कि शायद इस ट्रेन में बैठकर ही मैंने सबसे बड़ी गलती को अंजाम दिया है। पर अब हो भी क्या सकता था, अफसोस करने से भी कोई फ़ायदा नहीं था।
इतने में उस बोगी के अंदर अचानक ही हलचल होने लगी। ऐसा लग रहा था कि कोई आदमी ट्रेन की बोगी के अंदर चलता हुआ आ रहा है। मैं सीट के ऊपर बिल्कुल चिपक कर बैठ गया, क्योंकि मुझे डर था कि कहीं ऐसा आदमी ट्रेन की इस बोगी के अंदर न पहुंच जाए जो मेरे लिए भयानक खतरा बन जाए। फिर जैसे वो आदमी मेरे और पास आया तो मैं उसका हुलिया देखकर बुरी तरह से डर गया। फिर मैंने देखा कि जिस तरह की मैंने अपेक्षा की थी वो आदमी बिल्कुल उसी तरह का था। लंबे लंबे नाखून, फटे पुराने कपड़े और दिखने में किसी हैवान की तरह लग रहा था। मैं उसे इतनी अच्छी तरह से इसलिए भी देख पाया था क्योंकि उसके चलने की रफ्तार बहुत धीमी थी। वो इधर उधर देखता हुआ चल रहा था। पता नहीं उस वक्त मेरी किस्मत को ऐसा क्या मंजूर था कि उस आदमी ने मेरी सीट को ही इग्नोर मार दिया और अपने हल्के हल्के कदमों के साथ मेरी सीट को पार करके आगे निकल गया। जैसे वो आगे निकला तब जाकर मेरी सांस में सांस आई और उसके बाद मैंने हल्की सी सांस लेते हुए अपने आप को शांत किया। मुझे लगा कि सब कुछ नॉर्मल हो गया है, लेकिन फिर उस आदमी ने अपने कदमों को पलटा और फिर वो घूमकर मेरी तरफ ही देखने लगा। दोस्तों, इस बार उसकी आंखें मेरी आंखों से टकरा चुकी थी और उसका वो भयानक सा चेहरा अब मेरी आंखों के सामने एक भयानक दास्तां बयां कर रहा था और इसी वजह से मैंने अपनी आंखों को बंद कर लिया और आंखों को दोनों हाथों से ढक लिया। मुझे नहीं मालूम उसके बाद मेरे साथ क्या होने वाला था। बस मैं उस सीट के कोने से चिपक कर वैसा का वैसा ही बैठा रहा। थोड़ी देर के बाद जब मैंने फिर से अपनी आंख खोलकर इधर उधर देखने की कोशिश की तो मैंने पाया कि अब वो आदमी वहां से गायब हो चुका था। उस आदमी को वहां न पाकर एक बार फिर से मेरी जान में जान आई, लेकिन फिर भी इतना तो समझ गया था कि इस ट्रेन के अंदर सफ़र करना इतना भी आसान नहीं है जितना मैंने सोचा था। ये रास्ता मेरे लिए उतना आसान नहीं होगा। शायद भयानक बलाएं इस ट्रेन में मेरे ऊपर इस कदर हावी होने वाली थी जिसके बारे में कोई इंसान अपने सपने में भी नहीं सोच सकता। मेरा ध्यान बार बार ट्रेन की बोगी के दरवाजे पर चला जाता। बस मैं यही देखने की कोशिश करता कि कब वो खड़गपुर नाम का स्टेशन आए और कब मैं इस भयानक और डरावनी ट्रेन से बाहर निकल सकूं। फिर इतने में ही भगवान ने मेरी प्रार्थना सुनी और अचानक ही ट्रेन की रफ्तार में गिरावट आने लगी। इस बार मैं श्योर था कि हो ना हो अब की बार ज़रूर वो खड़गपुर रेलवे स्टेशन ही आएगा जिसके बारे में मैं इतनी देर से सोच सोच कर पागल हो गया हूँ। जैसे मैंने उम्मीद जताई थी हुआ भी बिल्कुल वैसा ही। ट्रेन एक स्टेशन के पास जाकर रुक गई और इस बार स्टेशन के मेन पॉइंट पर एक पुराना बोर्ड लगा हुआ था जिसके ऊपर खड़गपुर रेलवे स्टेशन लिखा हुआ था और ये नाम देखते मुझे सुकून सा मिल गया। मुझे अपनी नई ज़िंदगी का एक रास्ता मिल गया और मैंने जल्दी से अपना सारा सामान उठा लिया और उस ट्रेन से नीचे उतर गया। ना जाने क्यों, लेकिन ट्रेन से नीचे उतरने के बाद मुझे ऐसा लग रहा था जैसे कि मैं धरती पर नहीं चल रहा हूँ, यानी कि ज़मीन पर मेरे जैसे कदम गिरते तो मुझे एहसास होता कि यहाँ की गुरुत्वाकर्षण शक्ति बड़ी कम थी पर मुझे इन चीज़ों से कुछ खास मतलब नहीं था। मुझे किसी तरह से बस तक पहुंचना था। उस आदमी ने मुझे जिस तरह से मैसेज किए थे मैंने भी ठीक उसी तरह से किया और थोड़ी देर के बाद एक बस के सामने पहुंच गया। जैसा उस आदमी ने मुझे नंबर बताया था वो नंबर भी उस बस से मिलता जुलता था। मुझे समझते समय नहीं लगा कि ये वही बस है जिसके अंदर मैं अपनी दूसरी ज़िंदगी का सफ़र तय करूंगा। इसलिए मैं अपना सारा सामान लेकर उस बस के अंदर बैठ गया। सबसे पहले जब मैं उस बस के अंदर दाखिल हुआ था तो मैंने देखा कि बस के अंदर कुछ एक दो लोग ही नजर आ रहे थे, बाकी की पूरी की पूरी बस ऐसी खाली पड़ी थी। उस खाली पड़ी बस को देखकर मुझे थोड़ा अजीब तो लगा, लेकिन फिर मुझे ये बात भी समझ में आ गई कि दूसरी दुनिया में सफ़र करते हुए अकेले इंसान को ही सफ़र करना पड़ता है। बस मुझे इंतज़ार था तो वहाँ से बस के खुलने का। मेरी तमन्ना भी उस समय पूरी हो गई जब मैं बस के अंदर लगातार पाँच मिनट तक बैठा रहा। लगातार पाँच मिनट तक बैठने के बाद अचानक ही बस ड्राइवर ने बस को स्टार्ट किया और उसके साथ ही मेरी सांस में सांस आई। अब मुझे यकीन होने लगा कि सच में मैं अपनी जान बचाकर अपने उस स्थान तक लौट सकता हूँ जहाँ से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ। धीरे धीरे बस चलने लगी और बस चलने के साथ साथ मेरा ध्यान और भी ज़्यादा केंद्रित होने लगा। अब मुझे डर था कि कहीं इस बस के अंदर भी मेरे साथ कोई गलत काम ना हो जाए, वरना आज मेरा यह सफ़र यहीं पर ख़त्म हो जाएगा। क्योंकि उस आदमी ने मुझे सावधान करते हुए बताया था कि जैसे ही तुम बस में सफ़र करोगे तो तुम्हारे सामने बहुत सारी परेशानियां खड़ी हो जाएंगी, तो तुम्हें उनको पार करके ही इस दुनिया में दाखिल होना है। वो बस तुम्हें एक ऐसे स्थान पर छोड़ देगी जहां से भागते हुए तुम अपनी दुनिया में दाखिल हो जाओगे। मुझे वो पहले समझ में तो नहीं आई थी, लेकिन मैं वो सब करने के लिए तैयार था जो मुझे करना था। अचानक उस बस का कंडक्टर किराया मांगते हुए वहां सभी लोगों के पास पहुंचने लगा। किसी तरह से मैं उस कंडक्टर की नज़रों से छुपना चाहता था, लेकिन वो उसकी भी ज़रूरत नहीं पड़ी क्योंकि उसने सभी लोगों से किराया मांग लिया। लेकिन वो मेरे बगल से होकर गुजर गया। उसने मेरे ऊपर ध्यान ही नहीं दिया। ऐसा लग रहा था कि मैं उसे नज़र ही नहीं आ रहा हूँ, मैं उसे दिखाई नहीं दे रहा हूँ। मैंने उसके बाद उस कंडक्टर के साथ ज़्यादा छेड़खानी नहीं की और चुपचाप अपनी सीट पर बैठा बैठा उसी की तरफ देखता रहा। फिर थोड़ी देर के बाद उस बस ड्राइवर ने कहा, सभी यात्रियों का स्टैंड आ चुका है, एक एक करके सभी उतर सकते हैं। इतने में ही मुझे रोशनी वाली जगह नज़र आई और ये सब चीज़ पहले उस आदमी ने मुझे रिकॉर्डिंग करके बता दी थी। और जैसे मैंने उस रोशनी को देखा तो मैं समझ गया कि मुझे भी यहीं उतरना है। लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा ध्यान तो उतरते वक्त ही रखना था, क्योंकि अगर मुझे उतरते वक्त उनमें से कोई भी देख लेता तो वो सभी मेरे पीछे किसी शैतान की तरफ पड़ जाते।
ऐसे में मैंने दरवाजे से उतरने के बजाय खिड़की से उतरने की तरकीब निकाली। दरअसल वहाँ उस बस की खिड़की इतनी बड़ी बड़ी थी कि एक आदमी आराम से उन खिड़कियों से उतर जाए। मैंने भी इसी तरीके को अंजाम दिया और मौका पाते उन खिड़कियों के अंदर से नीचे कूद गया। और मैं जैसे नीचे कूदा तो मुझे वो रोशनी वाली जगह नजर आई, लेकिन उस वक्त पर शायद मेरी किस्मत ही खराब थी, क्योंकि उन लोगों ने अचानक ही मुझे ये करते हुए देख लिया। लेकिन मुसीबत की इस घड़ी में मैंने हिम्मत नहीं हारी और अपनी हिम्मत को अंजाम देकर वहाँ से भागने लगा। जैसा कि उस टिकट मास्टर ने बताया था, मैंने ठीक वैसा ही किया। और फिर इतने में ही मुझे ऐसा लगा कि उस रोशनी ने मेरी आंखों में जगह बना ली है। मुझे रोशनी के अलावा कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। मेरा सर फटने लगा था और थोड़ी देर के बाद मेरी आंख खुली तो मैंने देखा कि मैं स्टेशन के उस बेंच पर लेटा हुआ था और अब तक रात के दो बज चुके थे। तभी वो टिकट काउंटर वाला आदमी वहां पहुंचा और फिर उसने बताया कि तुम गलती से उस पाताल में जाने वाली ट्रेन के अंदर बैठ गए थे। अगर तुम उस खड़गपुर स्टेशन पर नहीं उतरते तो ना ही तो तुम्हारा शरीर मिल पाता और तुम किसी दूसरी दुनिया में चले जाते। कोई ऐसी दुनिया जहां इंसानों को घसीट कर लेकर जाया जाता है और आखिर में उनकी बलि चढ़ा दी जाती है। खैर, इतना भयानक सफ़र काटने के बावजूद भी वो मेरी वाली ट्रेन नहीं पहुंची थी। तो ऐसे में मैंने सही ट्रेन के अंदर सफ़र किया और अपनी जान बचाकर एग्ज़ाम सेंटर पहुंच गया। दोस्तों, उसके बाद मैं उस स्टेशन पर कभी नहीं जाता हूँ। आज भी उस पाताल में जाने वाली ट्रेन का नाम सुनकर मेरे हाथ पैर फूल जाते हैं। तो दोस्तों, इस कहानी में बस इतना ही। कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दें। तो मैं आपका दोस्त राजकुमार जल्द ही मिलूंगा ऐसी एक और भूतिया डरावनी कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।